आज से हम लोग एक नया सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसके अंदर हम लोग HTML और CSS को यूज़ करके एक वेबसाइट क्रिएट करेंगे। यहाँ पे थोड़ा बहुत JavaScript का भी यूज़ होगा जो कि काफ़ी कम होगा। अगर आपको नहीं भी आता है JavaScript तो भी आप बहुत ही ईजिली कर लोगे। पहले हम इस वेबसाइट के डेमो को चेक करते हैं ताकि आपको स्टार्टिंग में ही एक आइडिया हो जाए at the end of this video आप यहाँ पे क्या बना करके रेडी करने वाले हो। इस वेबसाइट का जो टॉपिक मैंने रखा है वो है Grocery Store. आप यहाँ पे कुछ भी सेल कर सकते हो या फिर आप अपने अकॉर्डिंग इमेजेस को चेंज करके इस वेबसाइट के टॉपिक को भी चेंज कर सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे हमारे पास लोगो, सेंटर में है हमारे पास हमारा मेन्यू बार यानी कि navigation bar, right hand side पे कुछ आइकन्स हैं जिसकी वर्किंग मैं आपको थोड़ी देर के अंदर दिखाता हूँ। इस जगह पे आपको शेडो दिख रहा है, ये हमारा एक बैनर इमेज है, शॉप नाउ का एक बटन है। नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे तो हमारे सामने है आर फीचर्स और यहाँ पे तीन फीचर्स आप यहाँ पे लिस्ट कर सकते हो। आप देख सकते हो माउस होवर करने पे काफ़ी अच्छा ग्लोइंग इफेक्ट, बैकग्राउंड शेडो हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके अंदर कुछ इमेजेस हैं, डमी कंटेंट मैंने रखा है क्योंकि आप इसे अपने अकॉर्डिंग रिप्लेस करोगे। रीड मोर का बटन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे तो आर प्रोडक्ट्स का एक सेक्शन है, इसके अंदर अलग-अलग प्रोडक्ट्स को लिस्ट किया है और जैसा कि आप इसको देख पा रहे हो, स्लाइडर कह लो या कॉरसल कह लो, ये आपके सामने थोड़ी-थोड़ी देर पे स्लाइड होकर के आने वाला है। डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स यहाँ पे हैं, उनके प्राइस है, टाइटल है, इमेजेस है, ऐड टू कार्ट का भी एक बटन यहाँ पे दिया हुआ है। आप इसको खुद से भी यहाँ पे स्लाइड कर सकते हो। नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे तो अगेन सेम चीज़ है, बट प्रोडक्ट यहाँ पे आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। उसके नीचे प्रोडक्ट कैटेगरीज है, यहाँ पे आप देखोगे तो डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। शॉप नाउ का यहाँ पे हमारे पास बटन है, कितने परसेंट डिस्काउंट है, ऑफ कितना मिल रहा है, वो सारा कुछ यहाँ पे हम दिखा सकते हैं। कस्टमर के रिव्यूज़ हैं विद उनके pictures, comment and star rating, इसको भी आप यहाँ पे स्लाइड करके पढ़ सकते हो। इसके नीचे ब्लॉग का एक सेक्शन है जिसमें आप ब्लॉग पोस्ट कर सकते हो और उसके नीचे हमारे पास एक फुटर है जो कि सारे पेजेस के ऊपर कॉमन होगा। यहाँ पे हमारे पास सोशल मीडिया के आइकन है, इस जगह पे लोगो है, कॉन्टैक्ट इन्फो है, माउस ओवर करने के ऊपर एक एनिमेशन आता है और क्विक लिंक्स का भी एक सेक्शन दिया हुआ है। सब्सक्राइब टू न्यूज़ लेटर का भी ऑप्शन यहाँ पे है। नीचे आप अपना कॉपीराइट सेक्शन यहाँ पे दिखा सकते हो। मैं इसको यहाँ पे ऊपर करता हूँ। ये हमारा वन पेज वेबसाइट है, तो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो मैंने इनलाइन लिंकिंग यहाँ पे की हुई है। Internal linking same web page के ऊपर काफ़ी अच्छा एनिमेशन और इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। इसी के साथ साथ तीन आइकन्स भी है हमारे पास, उनमें से एक है हमारे पास सर्च। राइट हैंड साइड से स्लाइड होकर के यहाँ पे आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी। कार्ट का भी एक ऑप्शन है, जो भी प्रोडक्ट यहाँ पे कार्ट के अंदर ऐड किया गया है वो दिखेगा और नीचे आपके सामने चेकआउट का एक बटन है। अगेन क्लिक करते हैं तो ये भी हाइड हो जाएगा। अकाउंट का एक ऑप्शन है, आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हो और अकाउंट नहीं है तो क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक कर सकते हो।
नीचे हमारे पास लॉगिन का एक बटन है। ये वेबसाइट पूरे तरीके से मोबाइल फ्रेंडली है, डिवाइस फ्रेंडली है, टैबलेट फ्रेंडली है। तो आप इसको अपने मोबाइल में, टैबलेट में, कंप्यूटर में, किसी भी डिवाइस के ऊपर चेक करोगे, ये अपने आप को उसके अकॉर्डिंग अडॉप्ट कर लेगा और एडजस्ट कर लेगा एंड प्रॉपरली अपने डिवाइस के अकॉर्डिंग आप इस वेबसाइट को रन करके देख सकते हो। जैसा कि अभी आप देख रहे हो, मैं आपको यहाँ पे आईफोन के अकॉर्डिंग इसको दिखा रहा हूँ, तो प्रॉपरली ये हमारा विजिबल होता है। सिमिलरली अगर यहाँ पे हम इफेक्ट्स को देखना चाहें तो क्लिक करने का इफेक्ट आपको यहाँ पे दिखेगा। ये हमारा मेन्यू बार है मोबाइल के ऊपर, ये हमारा सर्च बार है, ये हमारा कार्ट है और ये हमारा लॉगिन का बटन है। तो सारी चीज़ें प्रॉपरली हर एक डिवाइस के ऊपर भी उसी तरीके से काम करती है जिस तरीके से हमने कंप्यूटर में देखा। तो यही कुछ है जो कि हम इस सीरीज़ के अंदर बनाने वाले हैं और सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बहुत ही डिटेल में सिखाने वाला हूँ। तो अगर आपको HTML, CSS और JavaScript ये तीनों ही चीज़ें नहीं भी आती है ना, तो भी आप इस वीडियोस को देख करके बहुत ही ईजिली इसको समझ सकते हो और कोड करके बना सकते हो। अब इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़े, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ इस वीडियो को पॉज करें और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं आपका नाम, आप कहाँ से हो और आप क्या करते हो। अगर आप जॉब पे हो तो आप जॉब के बारे में बता सकते हो, अगर आप स्टूडेंट हो तो स्टूडेंट बता सकते हो। इससे क्या होगा, मुझ तक आपका एक कमेंट पहुंच जाएगा। तो इन फ्यूचर अगर मुझे आपको किसी ग्रुप में ऐड करना है या फिर कोई रिसोर्सेज आपके साथ शेयर करना है तो आपके कमेंट के ज़रिए मैं आपको रिप्लाई बैक बहुत ही ईजिली कर पाऊंगा। जो भी मैंने इमेजेस यहाँ पे यूज़ किए हैं वो भी आपको कमेंट के ज़रिए बता दिया जाएगा और जब भी मैं इन इमेजेस को यूज़ करूँगा अपने वीडियो के अंदर, उससे पहले ही आपको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दी जाएंगी। आप वीडियो को आगे फॉलो करते रहें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस वेबसाइट को बनाने के लिए मल्टीपल वीडियोस की ज़रूरत पड़ेगी, तो आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेक श्योर उसको भी चेक ज़रूर करें। तो फटाफट से हम लोग यहाँ पे अपने एनवायरनमेंट को सेटअप करते हैं और इस प्रोजेक्ट के लिए जो भी रिक्वायर्ड फोल्डर्स हैं, फाइल्स हैं, उन्हें क्रिएट करते हैं। सबसे पहले आपको जाना है गूगल पे और आपको यहाँ पे टाइप करना है डाउनलोड सबलाइम टेक्स्ट। ये इनकी वेबसाइट है, इसके ऊपर जाएं। सबलाइम टेक्स्ट थ्री है आई थिंक लेटेस्ट में या फोर है, जो भी है उसको डाउनलोड करें फ्री ऑफ कॉस्ट और अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करें। इसके बाद आपको स्टार्ट में जाकर के लिखना है यहाँ पे सबलाइम एंड सिंपली इसको ओपन करें। सबलाइम ओपन होने के बाद आप आ जाओगे अपने कंप्यूटर में, जिस जगह पे आपको अपनी वेबसाइट को बनाना है वो ड्राइव ओपन कर लो। राइट क्लिक करके यहाँ पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट करेंगे और मैंने इसका नाम दे दिया Grocery Store. ग्रॉसरी लिखने के बाद आप क्या करोगे, आप आ जाओगे सबलाइम में। यहाँ पे एक ऑप्शन है फाइल, फाइल में आकर के open folder, make sure open folder पे क्लिक करें और जिस भी जगह पे आपने इसको बनाया है फोल्डर को वो सेलेक्ट करें। दूसरा ऑप्शन आपके सामने एक और है कि आप इसको यहाँ से ड्रैग करोगे, सबलाइम में ला करके ड्रॉप करोगे तो भी आपका ये फोल्डर यहाँ पे बहुत ही ईजिली बन जाएगा। राइट now हमारा ग्रॉसरी का जो फोल्डर है वो ऑब्वियसली एम्प्टी है।
अगर मैं यहाँ पे आता हूँ, इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूँ तो मेरे पास एक ऑप्शन है न्यू फ़ाइल। सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें, फ़ाइल सेव एज के ऊपर क्लिक करें। इसका नाम हमें देना है यहाँ पे index dot H T M L और इसके बाद सेव के ऊपर क्लिक करें। तो एक फ़ाइल हमारा बन चुका है और ये आप अपने फोल्डर के अंदर भी बहुत ईजिली देख सकते हो। हम इसको चाहें तो रन करा करके यहाँ पे देख सकते हैं। करंटली कुछ नहीं होगा क्योंकि अभी हमने कोई भी कोड यहाँ पे नहीं किया। अब इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़े, मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो, आपको अपने लिए एक डोमेन नेम, एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के उन सर्विसेज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। डोमेन रेसर आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, pure S S D disk space, free S S L certificate, secured and twenty time server आपको फास्ट मिलने वाला है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। इसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक जी बी एस एस डी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। इसकी हेल्प से आप अपने वेबसाइट की एसईओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो। ऑलराइट, इसके बाद हमें अपने प्रोजेक्ट के एनवायरनमेंट में और भी फोल्डर्स क्रिएट करने हैं, तो मैं यहाँ पे आ रहा हूँ और इस जगह पे आपको राइट क्लिक करना है, न्यू फोल्डर, इसका नाम हो जाएगा हमारा CSS। इसके बाद एक और न्यू फोल्डर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी जो कि रहेगा हमारा JavaScript का, तो JS। और इसके बाद हमें इमेजेस के लिए भी एक फोल्डर की ज़रूरत है, तो मैंने इसका नाम दे दिया इमेज। ध्यान दे मैं इमेज लिख रहा हूँ, इमेजेस नहीं लिख रहा, दिक्कत कोई नहीं है, इमेजेस लिख लो, फिर मैं जहाँ जहाँ इमेज करूँगा आप उसको इमेजेस कर लेना, ठीक है। तो मैंने इसको वो बना दिया। अब आते हैं हम लोग यहाँ पे सबलाइम में, और इसको अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको उसके अंदर की सारे फोल्डर्स देखने को मिलेंगे। CSS के फोल्डर के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, न्यू फाइल बनाना है, फाइल में जाकर के सेव एज करें। इसका नाम आपको देना है style dot C S S. Dot के बाद CSS होना बहुत ज़रूरी है और यहाँ से आपको ऑल के ऊपर टिक लगाना है। यही सेम चीज़ आपको इंडेक्स वाले के लिए भी करनी है, वरना बाय डिफ़ॉल्ट ये टेक्स्ट फाइल बन जाएगा। इसके बाद हमें यहाँ पे जे एस JavaScript के फोल्डर के ऊपर राइट क्लिक करना है, न्यू फाइल क्लिक करें एंड इसको भी आपको सेव एज करना है। इसका नाम हम लोग यहाँ पे देने वाले हैं script dot J S. Again इसको भी आपको ऑल फाइल पे रखना है और सेव के ऊपर क्लिक करें। तो एनवायरनमेंट हमने यहाँ पे सेटअप कर लिया है। इन्हीं चीज़ों की हमें यहाँ पे रिक्वायरमेंट थी। अब हम अपने वेबसाइट को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अब मैं यहाँ पे अपना पहला कोड कर रहा हूँ, जो कि है हमारा index dot H T M L file में। आपको यहाँ पे एंगुलर ब्रैकेट स्टार्ट करना है, एच टी लिख करके रखें और एंटर प्रेस करें। ये बाय डिफ़ॉल्ट सारे के सारे बेसिक टैग अपने आप यहाँ पे इंप्लीमेंट कर देगा। जूम करने के लिए कंट्रोल और माउस के व्हील का आप यूज़ कर सकते हो। कंट्रोल दबा करके रखें, माउस के व्हील को अपने अकॉर्डिंग आगे या फिर पीछे की तरफ रोटेट करें। यहाँ पे आकर के मैंने इसको कह दिया ग्रॉसरी टाइटल के अंदर स्टोर बाय Cyber Warriors. इसको सेव करेंगे और अपने फोल्डर में आकर के इसको रन करेंगे। आप देख सकते हो ऊपर लिख करके आ रहा है grocery store by cyber warriors. कुछ इस तरीके का हमें इसको बनाना है। अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तो मैंने कुछ आइकन्स का यूज़ किया है। ये जो आप बास्केट देख रहे हो ना, ये बेसिकली एक आइकन है। फॉन्ट ऑसम के आइकन्स का यूज़ किया है। इस जगह पे भी देखोगे आप तो ये इमेजेस भी हो सकते हैं, ये आपके आइकन्स भी हो सकते हैं। तो इसके लिए हमें सी डी एन का यूज़ करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे फॉन्ट ऑसम का यूज़ करने वाला हूँ। तो अपने कोड में आकर के मैंने कमेंट आउट किया ताकि इसको बाद में पहचानना आसान हो। हेड टैग क्लोज होने से पहले इस जगह पे आ जाते हैं और हेड टैग को क्लोज होने से पहले मैंने यहाँ पे कमेंट पास किया। कमेंट करने के लिए आपको ये लिखना है जो मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ। इसके बीच में आप जो भी लिखोगे वो विजिबल नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने कर दिया इसको code for font awesome C D N और इसके बाद इसको सेव करते हैं। कंट्रोल सी कंट्रोल वी और इसके बीच में आकर के फॉन्ट ऑसम के सी डी एन की लाइंस को हम पेस्ट करेंगे। लेटेस्ट में फॉन्ट ऑसम 5 चल रहा है। मैं जनरली उसको यूज़ नहीं करता क्योंकि कुछ आइकन्स में प्रॉब्लम आते हैं, लेकिन आप फॉन्ट ऑसम 5 को यूज़ कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे 4 को यूज़ करने वाला हूँ। गूगल पे जाकर के आपको टाइप करना है C S S star rating. W three school का एक साइट आएगा, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपके सामने स्टार रेटिंग का कोड आएगा और ये आप देखोगे ना, ये आपकी आइकन लाइब्रेरी का कोड है और ये फॉन्ट ऑसम 4.7 है। आप डायरेक्टली गूगल पे लिख सकते हो फॉन्ट ऑसम 5 सी डी एन, आपको तो भी लिंक मिल जाएगा, बट मैं यहाँ पे ये वाला वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। सिंपली इसको पेस्ट करें और सेव करें। इसके साथ आप चेक करोगे कि हमने CSS का एक सेपरेट फाइल बनाया है, तो इसको भी लिंक करना है। तो इस चीज़ के लिए मैं इस कमेंट को अगेन कर लेता हूँ कॉपी और यहाँ पे आकर के मैंने इसको कर दिया पेस्ट और मैंने इसको कर दिया कोड फॉर या फिर C D N, C D N तो नहीं है ये, code for linking CSS file. ये मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया। इसके बीच में आकर के हम उसे लिंक कराएंगे। तो मैंने यहाँ पे कहा इसको लिंक और एंटर प्रेस किया। एच आर ई एफ आपको यहाँ पे रेफरेंस प्रोवाइड करना है, यानी कि आपकी वो फाइल कहाँ पे है। बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारा फोल्डर है वो मेन हिस्सा ये वाला है, ठीक है। वो फाइल कहाँ मिलेगा? CSS का एक फोल्डर है, उसके अंदर स्टाइल डॉट सी एस एस की एक फाइल है। तो यहाँ पे आकर के मैं इसको कहता हूँ CSS का एक फोल्डर मिलेगा स्लैश उसके अंदर स्टाइल डॉट सी एस एस एक फाइल है। ध्यान देना डॉट की जगह पे कॉमा मत लगा लेना। ये लिख करके मैंने इसको सेव किया। अब ये लिंक हो चुका है, लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्या प्रूफ है। तो इस चीज़ के लिए हम आ जाएंगे अपने स्टाइल शीट पे और यहाँ पे मैंने इसको बनाया बॉडी और कलर स्पेसिफाई कर देता हूँ बैकग्राउंड रेड, और इसको हम सेव करेंगे। अपने वेब पेज को रिफ्रेश करेंगे। अगर ये रेड हो रहा है इट मीन्स लिंक सही से हो चुका है, और अगर नहीं हो रहा है तो लिंक नहीं हुआ। अभी आप चेक करोगे ये लिंक नहीं हुआ है, इसलिए ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। मैंने इसको बैकग्राउंड कलर भी ट्राई कर लिया तो भी ये काम नहीं कर रहा। इट मीन्स कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे आकर के ऑल राइट, सो मैंने गलती से यहाँ पे स्टाइल के बाद भी एक स्लैश लगा दिया। इसे रिमूव करें, सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये रेड कलर हो रहा है, मतलब कि ये फाइलें आपस में लिंक प्रॉपरली हो चुकी है। ये बॉडी वगैरह आपको समझाने के लिए लगाया था, हमें यहाँ पे रेड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम अपने JavaScript की फाइल को लिंक करते हैं। तो इस चीज़ के लिए इंडेक्स वाले में आ जाओ, सबसे लास्ट में कुछ गैप मेंटेन करते हैं। तो बॉडी के बीच में थोड़ा सा गैप मेंटेन कर लो और बॉडी क्लोज होने से पहले यहाँ पे हम इसको एक टैग प्रोवाइड करेंगे जो कि है स्क्रिप्ट। बीच की लाइनों को आप यहाँ से इरेज कर सकते हो। यहाँ पे आपको लिखना है सोर्स एस आर सी, कि भाई सोर्स क्या है, वो फाइल कहाँ पड़ी हुई है। तो अगर आप यहाँ पे आकर के अपने फोल्डर में देखोगे तो जे एस नाम का एक फोल्डर है और उसके अंदर स्क्रिप्ट डॉट जे एस एक फाइल है। तो मैंने इसको प्रोवाइड किया, जे एस नाम का एक फोल्डर है, फोल्डर है तो स्लैश लगाना पड़ेगा और स्क्रिप्ट डॉट जे एस नाम से एक फाइल है। ये कह करके हम यहाँ पे सेव करेंगे। स्पेलिंग पे ध्यान दें। तो अब हम यहाँ पे इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्रिएट करेंगे ये वाला हिस्सा, नेविगेशन बार, नेव बार या फिर हेडर सेक्शन। तो इस चीज़ के लिए हम आते हैं अपने कोड पे, बॉडी के जस्ट बाद यहाँ पे एक कमेंट क्रिएट कर लेते हैं। तो मैंने इसी ऊपर वाले कमेंट को किया कॉपी, यहाँ लाके पेस्ट किया और इसको मैंने कहा हेडर सेक्शन। ऑल राइट, और इसको कॉपी करके एक बार पेस्ट कर देते हैं। हम इसके बीच में अपने हेडर सेक्शन को यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं हेडर टैग का यूज़ कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया हेडर और इसको एक क्लास स्पेसिफाई करते हैं ताकि CSS के थ्रू हम इसको प्रॉपरली यहाँ पे एडिट कर सकें।
और मैंने इसका क्लास भी रख दिया यहाँ पे हेडर। इसके बीच में आ जाएंगे। आप यहाँ पे नोटिस करोगे, अगर मैं आपको ये चेक कर रहा हूँ तो हमारे पास क्या-क्या ऑप्शंस हैं। पहले है हमारे पास हमारा लोगो और उसके बाद है हमारे पास home, features, products, categories, reviews, blog. तो सबसे पहले हम यहाँ पे लोगो को क्रिएट करते हैं। इस चीज़ के लिए आपको यहाँ पे टाइप करना है, हम यूज़ करेंगे एंकर टैग का। तो मैंने कहा A H R E F equals to hash, hash मतलब क्लिक होने पे कहीं भी मत जा, यहीं पे रह। इसको भी स्टाइल करेंगे तो इसका एक क्लास प्रोवाइड किया। क्लास के अंदर मैं टाइप कर देता हूँ लोगो। लोगो के बाद हमें यहाँ पे फॉन्ट ऑसम के आइकन को बुलाना है, तो इस जगह पे आप उसको देख सकते हो। गूगल पे जाके आपको टाइप करना है फॉन्ट ऑसम फोर आइकन्स। अगर आप फाइव यूज़ कर रहे हो तो फाइव। सिंपली यहाँ पे क्लिक करें और इस जगह पे आकर के आप अपने आइकन्स को सर्च कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आप बास्केट लिख सकते हो। आपके सामने बास्केट का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कोड मिलता है, ये सिंपली आपको कॉपी पेस्ट करना है। इसी तरीके से मैंने ऑलरेडी सर्च किया हुआ है तो मैं डायरेक्टली उसको यूज़ करके दिखा देता हूँ, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग हर एक आइकन को सर्च कर सकते हो। तो यहाँ पे आकर के मैंने इसको प्रोवाइड किया फॉन्ट ऑसम का आइकन। तो इस चीज़ के लिए मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ आई, वही सेम चीज़ जो मैंने आपको बताया, आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो। क्लास इक्वल्स टू वो है हमारा F A S space F A minus shopping minus basket, और इसके बाद आपका आई टैग यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। तो स्लैश के बाद आई टैग को क्लोज करें। जूम कम करके दिखा देता हूँ कि क्या कोड हमने अब तक किया है। कुछ ये कोड किया है। यहाँ पे आकर के इसको सेव करेंगे और इस जगह पे आकर के एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं तो आप देखोगे ये बॉक्स बन के आ रहा है। ऐसा कोई इशू हो तो एफ ए एस की जगह पे नॉर्मल एफ ए रखें। सेव करके रिफ्रेश करते हैं और क्योंकि मैं यहाँ से सी डी एन का यूज़ कर रहा हूँ तो आपके कंप्यूटर में इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, तभी ये आइकन यहाँ पे विजिबल होगा। आप देख सकते हो आइकन हमारा यहाँ पे दिख रहा है। अब इसके बाद हमें मैसेज टाइप करना है कुछ इस तरीके का। अब ये आइकन ऑब्वियसली चेंज हो चुका है, इन्होंने अपडेट कर दिया है, तो यहाँ पे अलग है, थोड़ा यहाँ पे अलग है, खैर कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आकर के मैं इस जगह पे आई के जस्ट बाद मैंने टाइप किया ग्रॉसरी। इसको सेव करेंगे, अपने वेबसाइट के ऊपर आकर के रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हो कुछ ऐसा दिख रहा है। अब इसके बाद हमें रिक्वायरमेंट है यहाँ पे नेविगेशन बार की, यानी कि home, features, products, categories, reviews and blogs, ये हमें यहाँ पे लिखना है। तो इसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं और ऑब्वियसली वो हेडर का ही पार्ट है, तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ। हेडर जो हमने क्लोज किया है ना, इसको थोड़ा सा सेपरेट करके नीचे ले आते हैं। तो यहाँ पे आकर के अब मैंने स्टार्ट किया यहाँ पे nav टैग।
इसका भी एक क्लास देंगे क्योंकि इसकी भी स्टाइलिंग करनी है। क्लास इक्वल्स टू, मैंने इसको प्रोवाइड किया नेव बार, इसके बीच में आते हैं, एंकर टैग का यूज़ करेंगे, A H R E F equals to कि क्लिक होने पे कहाँ पे जाएगा, तो मैंने प्रोवाइड किया इसको हैश होम कि भाई इसी जगह पे रहेगा। बाहर आकर के एक मैसेज देते हैं, तो मैंने कहा होम, इसको कॉपी कर रहा हूँ कंट्रोल सी से और चार पांच बार इसको पेस्ट करें। इसके बाद क्या रिक्वायरमेंट है हमें, फीचर्स प्रोडक्ट्स, तो मैं यहाँ पे आता हूँ कि अगले वाले पे क्या होगा, फीचर्स, तो यहाँ पे मैंने इसको फीचर्स प्रोवाइड किया और बाहर भी उसका मैसेज हमारा फीचर्स होगा, इसको भी हमने फीचर्स प्रोवाइड किया। इसके बाद है हमारे पास प्रोडक्ट्स, तो यहाँ पे प्रोडक्ट्स को टाइप करेंगे, सेम मैसेज हमें यहाँ पे बाहर प्रोवाइड करना है। इसके बाद आप चेक कर सकते हो कैटेगरीज है, तो मैं इसको यहीं से कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे आकर के मैंने उसको पेस्ट किया, सेम मैसेज हमारा बाहर रहेगा। सिमिलरली हमें रिव्यूज़ एंड ब्लॉग्स की रिक्वायरमेंट है, तो रिव्यूज़ को कॉपी किया, यहाँ पेस्ट किया। अगला है हमारे पास यहाँ पे ब्लॉग्स और सेम मैसेज हमारा यहाँ पे आ जाएगा। एक्स्ट्रा वाले को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। इसको सेव करेंगे, अपने वेब पेज के ऊपर आकर के एक बार रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे कुछ इस तरीके से हमें वो दिख रहा है। कॉपी पेस्ट करते टाइम कैपिटल स्मॉल हो गया तो मैं उसको सही कर देता हूँ। ये कैटेगरीज का सी जो है वो स्मॉल है, इस जगह पे भी हमें उसको स्मॉल रखना है। सेम हमारा रिव्यूज़, इस जगह पे भी हमें उसको स्मॉल रखना है। सेव करके यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करते हैं। इसके बाद आपको जाना है गूगल फॉन्ट्स यानी कि fonts dot Google dot com और यहाँ से आप पॉपिंस को ओपन करेंगे या फिर डायरेक्टली इनकी वेबसाइट पे जाएं तो आप यहाँ पे देखोगे हमारे सामने पॉपिंस ओपन हो जाएगा। अगर आपको कुछ नहीं दिखता है तो आप यहाँ पे सर्च करोगे, तो मैंने यहाँ पे सर्च किया पॉपिंस। मल्टीपल ऑप्शंस आपको मिल सकते हैं, जो भी आपको दिखता है उसके ऊपर क्लिक करें। नीचे स्क्रॉल करोगे बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिखेंगे, जो भी आपको इसमें से पसंद हो। एग्जाम्पल के लिए ये 300 वाला जो है ना, मैं यहाँ पे प्लस पे क्लिक कर देता हूँ। नीचे स्क्रॉल करते हैं, 400 वाले को भी कर लेते हैं हम यहाँ पे। नीचे स्क्रॉल करके 500 वाले को भी हम यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। आपके सामने यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन है, उसके ऊपर क्लिक करें। अब जो भी आपको दिखता है ना, ये सिंपली आप यहाँ से कंट्रोल सी से कॉपी कर लोगे। स्टाइल की ज़रूरत नहीं है, तो हम यहाँ पे उसको छोड़ करके बाकी सारा कुछ कॉपी करेंगे और यहाँ पे आ जाएंगे अपने स्टाइल शीट पे। इस जगह पे आकर के आपको पेस्ट कर देना है। अब ये साइड में जा रहा है, इस चीज़ के लिए I think हम व्यू में जा करके नीचे एक ऑप्शन मिलेगा आपको वर्ड रैप, इसके ऊपर क्लिक करें तो वो साइड में शिफ्ट हो जाएगा। इसके बाद आप आ जाओगे दोबारा उस वेबसाइट पे और यहाँ पे आप देखोगे एक CSS की लाइन लिखी हुई है। सिंपली इसको कॉपी करें अब मैं यहाँ पे आकर के कहता हूँ स्टार। स्टार का मतलब है सारे के सारे H T M L C S S के टैग्स प्रॉपर्टीज़ के लिए यही करना है। सिंपली उसको पेस्ट करें। इसको एक बार सेव करेंगे और अपने वेबसाइट के ऊपर आकर के रिफ्रेश करेंगे। थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। रिफ्रेश करते ही आप यहाँ पे देखोगे फॉन्ट हमारा यहाँ पे बदल चुका है और पहले के मुकाबले थोड़ा अच्छा लग रहा है देखने में। By default H T M L tag के टैग्स और CSS के प्रॉपर्टीज़ लेफ्ट हैंड साइड से कुछ मार्जिन, कुछ पैडिंग लेकर के आ रहे होते हैं। मैं चाहता हूँ वो ना आए और ये पूरा चिपक जाए। इस चीज़ के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आकर के मैंने कहा भाई हर जगह से जो हमारा मार्जिन है ना वो ज़ीरो कर दे और जो हमारा पैडिंग है वो भी ज़ीरो कर दे। सेव करके इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे मार्जिन और पैडिंग यहाँ से जा चुका है। सिमिलरली मैं यहाँ पे बॉक्स साइजिंग का भी यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने कहा बॉक्स साइजिंग, ये हो जाएगा हमारा बॉर्डर बॉक्स। आपको कहीं भी कोई डाउट आता है या फिर आपको CSS के प्रॉपर्टीज़ को बहुत डिटेल में सीखना है, मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में ऑलरेडी वो मैंने डिटेल में सिखा रखा है, सेपरेट प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसको चेक कर सकते हो। यहाँ पे आकर के कह दिया मैंने बाय डिफ़ॉल्ट आउटलाइन भी जो रहेगी वो नन रहेगी और जो बॉर्डर है हमारा वो भी हमें नहीं दिखाना, तो बॉर्डर भी मैं यहाँ पे नन कर रहा हूँ। एक चीज़ आप नोटिस करोगे यहाँ पे, ये बाय डिफ़ॉल्ट ना ये लाइनें आ रही है नीचे क्योंकि हमने उसको एंकर टैग बनाया है, और ये हम इसको सही कर सकते हैं टेक्स्ट डेकोरेशन प्रॉपर्टी से। तो अगर मैं इसको कह दूँ टेक्स्ट डेकोरेशन नन कि भाई सजावट वगैरह मुझे नहीं चाहिए, रिफ्रेश करती वो लाइन यहाँ से हट जाएगा। आप पॉपिंस वाले पेज को कट कर सकते हो। यहाँ से अगर मैं इसको मैच करके दिखाऊं तो ये कैपिटल में लिखा हुआ है पहला वाला, और यहाँ हमने सारा स्मॉल में लिखा हुआ है, तो इसको भी हम सही कर सकते हैं। यहाँ पे आकर के मैंने इसको कहा टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म, एक प्रॉपर्टी आपको मिलेगा, आप यहीं पे ढूंढ सकते हो। तो मैंने कहा text minus transform capitalise. Capitalise जैसी आप करोगे ना तो पहला कैरेक्टर जो होगा ना वो कैपिटल हो जाएगा। आप देख सकते हो होम का एच, फीचर का एफ, ये सारी चीज़ें हमारी प्रॉपरली अलाइन हो गई। आपने नोटिस किया होगा जब मैंने आपको प्रीव्यू दिखाया था चीज़ें यहाँ पे थोड़ी सी एनिमेट होकर के आती है, हल्का सा टाइम लेकर के। तो उस चीज़ के लिए एक ट्रांजिशन यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो मैंने यहाँ पे कहा ट्रांजिशन ऑल, एक टाइमर प्रोवाइड करेंगे, तो मैंने कहा पॉइंट टू सेकेंड लीनियर। इसको सेव करते हैं, यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे हल्का सा ब्लिंक कर रहा है और काफ़ी अच्छा लग रहा है सच हमें यहाँ पे देखने में। तो इतना पोर्शन हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है और बाकी का काम हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर अप करेंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप बाकी सारी वीडियोस को देख सकते हो। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही डिटेल में समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.